हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? एक बार फिर से स्वागत है आप सभी लोगों का आप सभी के अपने channel supporting आप Pharmacy में। दोस्तों आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं Bpharmacy सेवन सेमेस्टर वालों का pharmacypractice का यूनिट सेकंड। यूनिट वन हम लोगों ने टोटल पढ़ के कंप्लीट कर लिया है। अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो जा कर के देख लेना, प्लेलिस्ट में आपको सूटेबल लेक्चर टोटल मिल जाएगा। तो दोस्तों आज के लेक्चर में यूनिट सेकंड का हम लोगों को पहला चैप्टर जो है ये टोटल पढ़ के बहुत ही आसान तरीके से एकदम इजी लैंग्वेज में पढ़ के ख़त्म करेंगे। अगर एक बार वीडियो को पूरा देखेंगे तो आपको टोटल यहीं पे तैयार हो जाएगा बहुत ही आसान तरीके से। आज हम लोग बात करेंगे drug distribution system in a hospital, ठीक। तो यहाँ तक इसको पढ़ के हमको कंप्लीट कर देना है। अगले वाले लेक्चर में हम लोग तुरंत स्टार्ट करेंगे hospital formulary, ठीक, जिसमें ये हम लोग कंप्लीट करेंगे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं, जानते हैं drug distribution system in hospital क्या होता है। जो कुछ आपके सिलेबस में दिया गया है सब कुछ एकदम आसान तरीके से चलिए कंप्लीट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हेडिंग डालेंगे drug distribution system in a hospital, ठीक। अब drug distribution system hospital में क्या होता है इसको जानने से पहले आपको सबसे पहले जानना ये जरूरी है कि ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है। इसके बारे में आप लोग को बायोफार्मास्यूटिक्स एंड फार्माकोकाइनेटिक्स में आपको बहुत ही आसान तरीके से ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन समझाया था, ठीक। तो ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है दोस्तों, ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है, यहाँ पे ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन जो होता है शॉर्ट वर्ड में डीडी लिख दिया, ये क्या होता है। मान लीजिए हमने कोई ड्रग खाया, अब ड्रग में हमारा हो गया टैबलेट या फिर कैप्सूल, ठीक, टैबलेट हो गया या फिर कोई कैप्सूल हो गया। अब इस टैबलेट और कैप्सूल को drug distribution system in a body, अब ये ड्रग को हमने क्या किया, ड्रग हमारा टैबलेट हो सकता है, कैप्सूल हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। अब इसको मान लीजिए हमने खाया, ठीक, तो ये कहाँ आता है, हमने खाया तो ये हमारे कहाँ जाता है, ब्लड में जाता है। और ब्लड में आने के बाद ये आप लोग को बताया था कि ब्लड जो हमारा होता है दोस्तों ये होता है सेंट्रल कंपार्टमेंट। अब सेंट्रल कंपार्टमेंट का मतलब क्या होता है कि जब हमने कोई दवा खाया और ब्लड में आया तो ब्लड में इतना तेज फ्लो रहता है कि ये हमारे सभी पार्ट में, सभी अंग में क्या करता है, दवा को पहुंचा देता है। जैसे मान लीजिए हमने दवा खाया और ये हमारे ब्लड में आया और ब्लड के थ्रू हमारे कहाँ कहाँ जाता है, मान लीजिए किडनी में गया, लंग्स में गया, लीवर में गया, ठीक, ब्रेन में गया, कहाँ गया, ब्रेन में गया। तो यहाँ पे हमने दवा खाया यहाँ पे और ये हमारे ब्लड में आया और ब्लड में आने के बाद ये सभी जगहों पर, हमारे बॉडी में सभी जगहों पर क्या हो गया दोस्तों, डिस्ट्रीब्यूट हो गया, सभी जगहों पर चला गया। अब मान लीजिए हमारे सर में दर्द हो रहा है, हमने सर दर्द का दवा खाया तो ये ब्लड में आने के बाद कहाँ चला गया, ब्रेन में चला गया, हमारे दर्द को क्या कर दिया, ठीक कर दिया गया। तो ये ब्लड में आने के बाद सभी जगहों पर डिस्ट्रीब्यूट हो गया। तो ये हमारा होता है drug distribution system in body.
ठीक, अब ये तो आप लोग को समझ में आ गया होगा इतनी बात। अब ये क्या होता है, drug distribution system in a hospital. अब hospital में क्या होता है ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन? Hospital का मतलब होता है दोस्तों, जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर कोई hospital है, ठीक, और यहाँ पे कोई भी पेशेंट यहाँ पे क्या है, भर्ती है, ठीक, यहाँ पे एक बेड लगा हुआ है और ये पेशेंट भर्ती है, ठीक। अब इस पेशेंट के पास सभी दवा को पहुंचाना, बहुत सारे पेशेंट रहते हैं यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, सभी जगहों का बेड लगा रहता है। अब इन सभी पेशेंट के पास दवा को पहुंचाना, इनका सही तरीके से इलाज करना आ करके, ये होता है डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम। दवा को hospital में डिस्ट्रीब्यूट करना, पेशेंट को देना दवा को। इसको अगर सिंपल भाषा में कहा जाए कि hospital में पेशेंट तक दवा पहुंचाने के प्रोसेस को drug distribution system in a hospital कहा जाता है। ठीक, hospital में पेशेंट तक दवा को पहुंचाने के सिस्टम को drug distribution system in a hospital कहा जाता है। और अगर क्वेश्चन आ जाता है drug distribution system in a body, तो ये क्या होता है, इसमें लिखेंगे कोई भी ड्रग हमने खाया वो हमारे ब्लड में आया और ब्लड में आने के बाद सभी पार्ट में क्या हो गया, डिस्ट्रीब्यूट हो गया। That process is called as, that method is called as distribution system in a body. ये आप लोग को बेसिक कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा, इसीलिए थोड़ा सा ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन को लेकर के ये आप लोग को समझाया हूँ। इतनी बातें आप लोग को समझ में आ गया होगा किस तरीके से लिखना है, कैसे लिखना है। चलिए दोस्तों वो जानते हैं। तो हेडिंग डालेंगे drug distribution system in a hospital. इसको सिंपली यहाँ पे लिख दिया हूँ, जो आप लोग को यहाँ पे बताया हूँ कि क्या होते हैं वही चीज़ यहाँ पे सिंपल लिख दिया हूँ। Drug distribution is a one of the basic service, एक बेसिक सर्विस होता है जो कि प्रोवाइड किया जाता है hospital pharmacy के द्वारा दवाओं को पेशेंट तक। ठीक, यही होता है हमारा drug distribution system in a hospital. इसको कुछ अच्छे तरीके से भी लिख सकते हैं। ठीक, तो इसको इस तरीके से भी लिख सकते हैं, toward development of new and improve drug distribution system, traditional method distribution and now reconduct into a system in a hospital and procedure of drug distribution. ये दो कैटेगरी में क्या किए गए हैं, कैटेगराइज किए गए हैं। ये जो आप लोग को मैंने बताया था कहाँ पे गया, अभी आप लोग को यहाँ पे बताया traditional method of distribution. Traditional method of distribution क्या होता है और नोवल ड्रग डिलीवरी सिस्टम क्या होता है, ये आप लोग को मैंने नोवल ड्रग डिलीवरी सिस्टम के सब्जेक्ट में ही बता दिया था। क्या बताया था, ट्रेडिशनल मेथड ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन में डेली डेली दवा को दिया जाता है और नोवल ड्रग डिलीवरी सिस्टम का एक ऐसा ड्रग होता है जो कि मान लीजिए कोई एक टैबलेट है, आपने खाया तो ये 24 घंटे तक अपना असर दिखाएगा, तो 24 घंटे में केवल एक बार खाना है। कुछ ऐसे दवाएं नोवल ड्रग में बना दिए गए हैं जो कि हमने इसको खाया और ये एक वीक में आप लोग को एक बार खाना है केवल। कुछ ऐसे ड्रग बनाए गए हैं नोवल ड्रग डिलीवरी सिस्टम में जो कि एक मंथ में एक बार खाना है, ठीक। तो वो हमारा जो होता है नोवल ड्रग डिलीवरी सिस्टम है। और ट्रेडिशनल मेथड ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन में क्या होता है कि एक दवा आज खाया, एक दवा कल खाएंगे, या फिर एक दवा खाना है आपको सुबह, दोपहर, शाम, इस तरीके से। तो ये जो डेली डेली आपको खाना है वो होता है ट्रेडिशनल मेथड, ठीक। ये दोस्तों जो होता है ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन, ये दो कैटेगरी में बांटे गए हैं। एक हमारा होता है, दो कैटेगरी में ही होते हैं। जैसे कि हमारे क्या होते हैं, एक होता है आउट पेशेंट सर्विस, एक होता है इन पेशेंट सर्विस। अब आउट पेशेंट सर्विस का मतलब क्या होता है, जैसे डॉक्टर बैठे रहते हैं, ठीक। अब कोई पेशेंट आया, कहा डॉक्टर साहब मुझे बुखार हुआ है, इसका दवा दे दीजिए, हमारे पेट में दर्द हो रहा है, इसको दवा दे दीजिए, ठीक। तो क्या करेंगे डॉक्टर, उसको दवा दे देंगे, अब उसको भर्ती थोड़ी कर लेंगे। वो आया, अपना बीमारी बताया, दवा लिया और चला गया। तो वो जो होते हैं वो होते हैं आउट पेशेंट सर्विस। और इन पेशेंट सर्विस क्या होते हैं, इन पेशेंट सर्विस का मतलब क्या होता है, अब इसमें जो ऐसे पेशेंट होते हैं जो कि hospital में भर्ती रहते हैं, जो कि डॉक्टर हो गए, नर्स हो गए, उनके हेल्प से दवा को दिया जाता है, वो हमारा होता है दोस्तों इन पेशेंट सर्विस। इतनी बातें आप लोग को समझ में आ गया होगा। चलिए थोड़ा-थोड़ा जान लेते हैं क्या होता है इन पेशेंट, ठीक। तो देखिए सबसे पहले हम लोग देखेंगे, हेडिंग डालेंगे dispensing of drug to in patient. तो क्या होता है इन पेशेंट? इन पेशेंट सर्विस एक ऐसा सर्विस होता है जिसमें, जिसमें पेशेंट का इलाज कहाँ पे होता है, hospital में होता है। जैसे कि जो आते हैं आप लोग hospital में गए होंगे तो डॉक्टर बताते हैं कि ये पेशेंट का हालत खराब है, इनको हॉस्पिटलाइज करना पड़ेगा, इनको भर्ती करना पड़ेगा, ठीक। डिजीज जैसे सर्जरी हो गया और भी कुछ बीमारी खतरनाक हो गया है तो उनको भर्ती किया जाता है और उनका इलाज वहीं पे किया जाता है। जैसे मान लीजिए किसी पेशेंट का पैर टूट गया, अब डॉक्टर आपके घर पे थोड़ी आएंगे प्लास्टर लगाने, सर्जरी करने, वो सब चीज़ आपके घर पे थोड़ी आएंगे करने। वहाँ पे पेशेंट को जाना पड़ेगा, उनको भर्ती होना पड़ेगा, तब जा कर के उनका इलाज होगा। तो वो हमारे होते हैं इन पेशेंट सर्विस, यही होता है, ठीक। अब इसमें कुछ कैटेगरी हो गए हैं, drug distribution to in patient fall within four categories are follow as individual prescription order system हो गया। इन पेशेंट की ही बात कर रहे हैं, जो पेशेंट यहाँ पे भर्ती हैं उनके कुछ चार पांच क्या हो गए कैटेगरी, चार कैटेगरी इनके मेन होते हैं। जैसे कि सबसे पहला हो गया individual prescription order system, complete floor stock system हो गया, combination of above one and two, पहले और दूसरे का कॉम्बिनेशन, तीसरा होता है यूनिट डोज डिस्पेंसिंग मेथड। ये चार मेथड, चार कैटेगरी होते हैं इन पेशेंट के, ठीक। अब चलिए थोड़ा थोड़ा इनके बारे में जान लेते हैं। क्या होता है इंडिविजुअल प्रिस्क्रिप्शन ऑर्डर सिस्टम, क्या होता है कंप्लीट फ्लोर स्टॉक सिस्टम, क्या होता है दोनों का कॉम्बिनेशन, और यूनिट डोजेज डिस्पेंसिंग मेथड क्या होता है।
अब आप लोग को यहीं पे समझ लेना है इंडिविजुअल प्रिस्क्रिप्शन। अब प्रिस्क्रिप्शन के बारे में आप लोग फर्स्ट सेमेस्टर से ही पढ़ते आ रहे हैं फार्मास्यूटिक्स में कि प्रिस्क्रिप्शन का मतलब होता है डॉक्टर जो दवा लिखते हैं। तो इनमें क्या होता है दोस्तों, इनमें डॉक्टर जो होते हैं पेशेंट के लिए दवा को लिखते हैं, जो कि बाहर से ला करके नर्स जो होते हैं और जो भी वहाँ पे हेल्पर रहते हैं नर्स को दिया जाता है। ठीक, नर्स को देते हैं, जो कि नर्स आ आकर के टाइम टू टाइम जितने टाइम डॉक्टर बताते हैं उसी हिसाब से दवा को पेशेंट को देते हैं। ये हमारा होता है इंडिविजुअल प्रिस्क्रिप्शन आर्डर सिस्टम। ये ज़्यादातर छोटे hospital हो गए या फिर प्राइवेट hospital में लिखा जाता है। प्राइवेट hospital में दवा को लिखते हैं और बताते हैं आप लोग जाइए उस मेडिकल स्टोर से ये दवा को लेकर आइए, और उस दवा को लेकर के आते हैं पेशेंट के जो साथ गार्जियन रहते हैं और वो ला करके नर्स को देते हैं, और नर्स क्या करती हैं टाइम टू टाइम दवा को पेशेंट को देती हैं। ठीक, यही होता है। इसमें लिख सकते हैं this system is generally use for by the small and private hospital. छोटा hospital हो गया जैसे वहाँ पे दवा नहीं रहते हैं वहाँ के लिए तब डॉक्टर दवा लिखते हैं, छोटे hospital के डॉक्टर दवा लिखते हैं और बाहर से दवा आती है तब ये डॉक्टर लोग इलाज करते हैं। या फिर कोई प्राइवेट hospital हो गया जहाँ पर दवा को लिखा जाता है, बाहर से बोलते हैं यहाँ से दवा लेके आओ उसके बाद इलाज होगा। ठीक, तो वही हमारा होता है इंडिविजुअल प्रिस्क्रिप्शन आर्डर सिस्टम। अब इनके कुछ एडवांटेजेस भी होते हैं, कुछ इनके डिसएडवांटेज भी होते हैं। जैसे कि सभी मेडिकेशन के जो ऑर्डर होते हैं वो डायरेक्टली रिव्यू होते हैं फार्मासिस्ट के द्वारा, इजीली इंटरेक्शन होता है फार्मासिस्ट, फार्मासिस्ट के, डॉक्टर, नर्स एंड पेशेंट के इन द मेडिकेशन मैटर में। मेडि-, मेडिकेशन के मैटर में इन सभी का इंटरेक्शन होता है, मेडिकेशन एरर कुड अवॉइड। ठीक, डिसएडवांटेज भी होते हैं इनके कुछ, ठीक, एडवांटेज होंगे डिसएडवांटेज भी होंगे। चलिए ये बातें आप लोग को समझ में आ गया होगा। इंडिविजुअल प्रिस्क्रिप्शन आर्डर सिस्टम में दवा को लिखा जाता है, दवा आप जाते हैं बाहर से लेके आते हैं, नर्स को ला करके देते हैं, नर्स जो होती हैं जो वहाँ पे लोग रहते हैं वो टाइम टू टाइम दवा को देते हैं। ये हमारा इंडिविजुअल प्रिस्क्रिप्शन सिस्टम होता है। दूसरा हमारा होता है कंप्लीट फ्लोर स्टॉक सिस्टम, इसको चार्जिंग पॉलिसी भी कहा जाता है। अब दोस्तों ये क्या होता है कंप्लीट फ्लोर स्टॉक सिस्टम? इसमें जो होते हैं दोस्तों नर्स और Pharmacy दोनों की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि पेशेंट तक दवा को अच्छे तरीके से पहुंचे, उनको मिले। फार्मासिस्ट को सभी दवाओं को अवेलेबल करना होगा। जैसे कि अगर वहाँ पे hospital में व्यवस्था है तो वहाँ पे दवाओं को सभी अवेलेबल करना पड़ेगा और नर्स को देना पड़ेगा कि पेशेंट को सभी दवाओं को आसान तरीके से मिले। तो यहाँ पर जो होता है Pharmacy और नर्सिंग दोनों की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, दोनों की रिस्पॉन्सिबल होते हैं ड्रग को डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए पेशेंट तक। ठीक, ये हमारा होता है कंप्लीट फ्लोर स्टॉक सिस्टम। ये बेसिकली दोस्तों हमारे दो टाइप के होते हैं। अब यहाँ पर दवाओं को पहुंचाएंगे, नर्स देंगे तो चार्ज तो लगेगा ही। ठीक, जब ये लोग इतना काम कर रहे हैं तो चार्ज तो लगेगा ही। तो ये दोस्तों बेसिकली जो होते हैं हमारे दो कैटेगरी में होते हैं। ठीक, ये दो कैटेगरी में होते हैं।
कौन कौन से? सबसे पहला हमारा होता है चार्ज फ्लोर स्टॉक ड्रग, दूसरा होता है non charge floor stock drug. अब चार्ज फ्लोर स्टॉक ड्रग क्या होते हैं, चलिए इनके बारे में भी देख लेते हैं। देखिए चार्ज फ्लोर स्टॉक ड्रग में दोस्तों ये होता है कि मान लीजिए कोई यहाँ पे पेशेंट है, यहाँ पे मान लीजिए कोई पेशेंट है, अब इसको आए डॉक्टर दवा लगाएं, एक इंजेक्शन लगाएं और बोले पचास रुपया हुआ, ठीक। अब पेशेंट को फिर पचास रुपया देना पड़ेगा, फिर ये एक टैबलेट लेके आए खिलाने, फिर इन बोले कि दस रुपये हुआ, फिर दस रुपये दिए। मतलब पेशेंट को डॉक्टर दवा दे रहा है, कुछ भी लगा रहा है, तो हर बार उनको चार्ज आपको तुरंत का तुरंत देना पड़ रहा है। वो हमारा होता है चार्ज फ्लोर स्टॉक ड्रग। और दूसरा क्या होता है, non charge floor stock drug क्या होता है, देखिए non charge floor stock drug ये वो ड्रग होता है जिसमें कोई पेशेंट मान लीजिए यहाँ पे भर्ती हैं, ठीक, अब पेशेंट का यहाँ पे दवा चल रहा है, अब पेशेंट को सब कुछ चीज़ें यहाँ पे लग रही हैं, बोतल चढ़ रहे हैं, इंजेक्शन लग रहे हैं, दवा दिया जा रहा है, सब कुछ यहाँ पे हो रहा है। और यहाँ पे एक drug basket method, drug basket एक कोई बास्केट बना हुआ है, यहाँ पर आपका क्या होगा, पर्ची रेडी हो जाएगा कि इतने दवा आपको दिए गए हैं, इतने टोटल रुपए आपके हो गए हैं, तब जा कर के आप एक बार में ही सभी दवा का पैसा दे देंगे। ये होता है non charge floor stock drug. और इसमें हर बार दिया जा रहा है, एक इंजेक्शन लाए तब भी दिया गया, एक दवा दिए तब भी दिया गया, तो ये हमारा होता है चार्ज फ्लोर स्टॉक ड्रग और ये होता है non charge floor stock drug. अब दोस्तों जानते हैं non charge floor stock drug जो होते हैं इसमें भी कुछ मेथड होते हैं, जैसे कि सबसे पहला मेथड होता है ड्रग बास्केट मेथड और दूसरा होता है मोबाइल डिस्पेंसिंग यूनिट। तो चलिए जान लेते हैं इनके बारे में भी। देखिए method of dispensing non charge floor stock drug, ये non charge floor stock drug के कुछ मेथड हैं, जैसे कि सबसे पहला मेथड हो गया ड्रग बास्केट मेथड, जो कि आपको वहीं पे थोड़ा समझा दिया हूं कि जैसे कि मान लीजिए पेशेंट वहां पे भर्ती है, तो ड्रग बास्केट मेथड वो मेथड होता है जिसमें पेशेंट मान लीजिए बेड पर भर्ती है, अब उसका जितना खर्चा सब कुछ हुआ वो सभी चीज एक बास्केट में पर्चा आपका बन जाता है और उसमें कितना खर्चा हुआ, क्या-क्या हुआ, कितना लगा, सब कुछ चीज़ें आपको वहाँ पे एक लिस्ट की तरह बन जाता है। इतनी दवाइयाँ, इतनी चीज़ें दिए गए, टोटल इतना खर्चा हुआ, ठीक। तो वो आप जा करके सीधा सीधा क्या कर देंगे, पेमेंट कर देंगे एक बार में। और ये क्या होता है दोस्तों, मोबाइल डिस्पेंसिंग यूनिट, ये एक स्पेशल टाइप का मेज होता है स्टेनलेस स्टील का, जिसमें क्या लगे रहते हैं, टायर टाइप के लगे रहते हैं, जो कि ऐसे लेकर के चलेंगे वो चलता है। उसमें दवाओं को रख करके सबका अलग-अलग पर्चा बना रहता है, उसमें सभी पर्चे को, सभी दवाओं को ले जा करके सभी पेशेंट को दिया जाता है, सभी मेडिसिन को पेशेंट तक पहुंचाया जाता है कि ये आप खा लीजिए, ये आप खा लीजिए। उसी में भर करके पहिया टाइप का लगा रहता है, इस तरीके से ऐसे ऐसे घुमा घुमा करके सबके पास लेकर के जाया जाता है। ये हमारा होता है मोबाइल डिस्पेंसिंग यूनिट। ठीक, अब फ्लोर स्टॉक सिस्टम के कुछ एडवांटेज भी होते हैं, कुछ डिसएडवांटेज भी होते हैं। बहुत सारे तरीके से लिखा गया है, तीन तीन हैं, इसको आप लोग वीडियो को रोक करके पढ़ना चाहते हैं पढ़ सकते हैं। तीसरा दोस्तों है combination of individual prescription order system और कंप्लीट फ्लोर स्टॉक सिस्टम। अभी आप लोग को मैंने बताया है कि अब ये दोनों का कॉम्बिनेशन इसमें होता है। तो पहला मैंने क्या बताया है, इनडिवाइडेबल प्रिस्क्रिप्शन आर्डर सिस्टम में डॉक्टर दवा को लिखते हैं और आप जाके दवा को लेके आते हैं और नर्स को देते हैं। नर्स क्या करती हैं, दवा को पेशेंट को टाइम टू टाइम जो वहाँ पे पेशेंट भरते हैं, हॉस्पिटलाइजेशन है, उनको नर्स क्या करती हैं, टाइम टू टाइम दवा को देती हैं। कंप्लीट फ्लोर स्टॉक सिस्टम क्या होता है, ये इसमें जो होते हैं कंप्लीट फ्लोर स्टॉक सिस्टम में नर्स और Pharmacy दोनों की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि पेशेंट को दवा को एकदम अच्छे तरीके से डिस्ट्रीब्यूट करें। यही हमारा होता है कंप्लीट फ्लोर स्टॉक सिस्टम और ये बताया हूँ इनडिवाइडेबल प्रिस्क्रिप्शन आर्डर सिस्टम। ये दोनों का कॉम्बिनेशन ये हमारा तीसरा होता है। चौथा हमारा दोस्तों है यूनिट डोज डिस्पेंसिंग। अब ये क्या होते हैं, यूनिट डोज डिस्पेंसिंग का मतलब दोस्तों होता है कि इसमें different different dose different different packet में पैक करके पेशेंट का उस पर क्या करते हैं, नाम लिखते हैं। जैसे मान लीजिए आप, आप खुद भी कभी गए होंगे, अगर शायद गए होंगे hospital में, तो देखते हैं वहाँ पे सभी दवाओं को अलग-अलग पैकेट में लिख करके और उसको पैक करके उस पर आपका नाम लिख दिया जाता है कि ये पेशेंट का है और उसको पेशेंट तक पहुँचाया जाता है। पेशेंट का नाम लिख के वो सभी दवाओं को पेशेंट को दिया जाता है, वो होता है unit dose dispensing. I hope आप लोग को इतनी सभी बातों समझ में आ गई होंगी। ये इनके होते हैं दोस्तों एडवांटेजेस। एडवांटेज आप लोग वीडियो को रोक करके देखना चाहते हैं देख सकते हैं। इसमें दोस्तों एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है dispensing of drug to out patient ambulatory, ambulatory patient. इसमें क्या होता है, इसको एम्बुलेटरी सर्विस भी किया जाता है, जिसमें क्या होता है refer those patient who not occupying bed in the hospital या फिर क्लिनिक्स। ठीक, जिसमें बेड उड नहीं रहता है तो उसको क्या कर दिया जाता है, उनको रिफर कर दिया जाता है। ठीक, hospital हो गए या फिर क्लिनिक्स हो गए, health care centre and other places when they come for the consul sorry consultation and diagnosis treatment. इनमें कुछ एम्बुलेटरी सर्विस के कैटेगरी होते हैं, जैसे कि इमरजेंसी आउट पेशेंट हो गए, रिफर आउट पेशेंट हो गए, स्पेशल आउट पेशेंट हो गए और जनरल आउट पेशेंट हो गए। इनके बारे में दो दो लाइन लिखना चाहते हैं तो आप लोग लिख सकते हैं, बहुत ही आसान वर्ड में यहाँ पे लिखे गए हैं। शायद आपके एग्जाम में दो नंबर में ये क्वेश्चन पूछ सकता है, write the category of ambulatory service. तो ये चारों कैटेगरी आप लोग लिखेंगे और इनके बारे में दो दो लाइन लिखना चाहते हैं लिख सकते हैं। इनके कुछ लेआउट होते हैं, इनके कुछ नक्शे होते हैं, जैसे कि यहाँ पे ऑफिस होता है, यहाँ पर रेफ्रिजरेशन होता है, यहाँ पर डिस्पेंसिंग होता है, यहाँ पर डिस्पेंसिंग का विंडो होते हैं, डिस्पेंसिंग के लिए विंडो होता है, और यहाँ पर सिटिंग अरेंजमेंट होता है पेशेंट के लिए। ठीक, ये कुछ हो गए topical layout and OPD. Video को रोक करके बनाना चाहते हैं दोस्तों, इसको बना सकते हैं। इसमें देखिए एक टॉपिक होता है हमारा है सैटेलाइट Pharmacy सर्विस। ये क्या होता है? ये एक मल्टी स्पेशलिटी hospital जो होता है जनरली डिजाइन किया जाता है डायग्नोसिस एंड ट्रीटमेंट के लिए कि नंबर ऑफ डिजीज कितने हैं। So concept of satellite pharmacy is adapted in such hospital which have multi store building in a single premises. ठीक, इनके बारे में आप लोग आसान तरीके से तीन पॉइंट दिया गया है, लिखना चाहते हैं लिख सकते हैं, नहीं तो वीडियो को रोक करके आप लोग खींचना चाहते हैं। वैसे आपको पीडीएफ बहुत जल्द आपके सपोर्टिंग ऑफ Pharmacy में अपलोड हो जाएगा। एडवांटेज इनके हो गए और डिसएडवांटेजेस। ठीक, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, कभी-कभी शायद एग्जाम में आ जाए, नहीं तो ये जल्दी आता नहीं है। एक होता है इसमें बेड साइड Pharmacy, इसमें भी बहुत ही आसान तरीके से दो तीन वर्ड दिए गए हैं, इसको भी अगर देखना चाहते हैं देख सकते हैं। Role of pharmacist best side, अब इनका रोल क्या होता है, सभी पेशेंट का जाकर के देखभाल करते हैं, नर्स उसमें भी होते हैं, इंटरेक्ट होते हैं फार्मासिस्ट लोगों के साथ। Pharmacy फार्मासिस्ट लोग जो होते हैं उनका भी रोल होता है, नर्स लोग भी रहते हैं, मेडिकल स्टाफ सभी लोग वहाँ पे देखभाल करते हैं पेशेंट का। ठीक, वही सब चीज़ें आप लोग को यहाँ पे लिखनी है। एक होता है डिस्पेंसिंग ऑफ कंट्रोल ड्रग्स। ये क्या होते हैं? डिस्पेंसिंग ऑफ कंट्रोल ड्रग का मतलब होता है कि कुछ ऐसे दवाएं होते हैं दोस्तों जो कि हम दे नहीं सकते हैं। सिंपली बोला जाए तो इसका इलीगली यूज नहीं कर सकते हैं। ठीक, कुछ इलीगल ड्रग भी होते हैं जिसे हम लोग दे नहीं सकते हैं। ठीक, कुछ इमरजेंसी केस में दिया जाता है लेकिन उसको वैसे नहीं दिया जाता है। कोई भी पेशेंट आया उसको कोई भी नर्स ले जा करके उस दवा को तुरंत लगा दी, नहीं, उसको दिया नहीं जा सकता है। वो हमारा होता है dispensing of control drug. Example के तौर पर जैसे हमारा एनेस्थेटिक हो गया, स्टेरॉइड हो गए, ठीक, ये सब हमारे क्या होते हैं कंट्रोल ड्रग। ठीक, इनके बारे में दो चार पॉइंट यहाँ पे और दिए गए हैं, लिखना चाहते हैं वीडियो को रोक करके लिख सकते हैं। इस चैप्टर में एक लास्ट पॉइंट आप लोग और समझ लीजिए, वो कंट्रोल डिस्पेंसिंग आप लोग समझ लें, ड्रग कौन कौन से कंट्रोल रहते हैं। ठीक, अब थोड़ा सा एक बात और समझ लीजिए, hospital कंट्रोल प्रोसीजर, इसको कौन कौन लोग कंसीडर, इसको क्या करते हैं, कंट्रोल करते हैं। सबसे पहला तो चीफ फार्मासिस्ट होते हैं जो कि पूरे दवाओं की देखभाल मेन यही होते हैं, चीफ फार्मासिस्ट लोग करते हैं। एक हेड नर्स होती हैं जिनके द्वारा सभी नर्स को कंट्रोल किया जाता है और वो नर्स अपने अकॉर्डिंग सभी का देखभाल करते हैं। एक होते हैं एडमिनिस्ट्रेशन हेड। ठीक, तो ये जो होते हैं hospital कंट्रोल प्रोसीजर हो गए।
तो आप लोग दोस्तों अपने सिलेबस में एक बार टिक लगा लेना। हम लोगों ने डिस्पेंसिंग ऑफ कंट्रोल ड्रग तक टोटल पढ़ के कंप्लीट कर लिया है। बहुत जल्द हम लोग स्टार्ट करेंगे hospital formulary. दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को बस एक लाइक जरूर कर देना और चैनल पर नए हो तो केवल चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बस यही आप लोग से मैं मांगता हूँ कि लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो चैनल को बस सब्सक्राइब कर देना, बस यही आप लोग से मैं मांगता हूँ, ठीक। और तो मैं सब कुछ दे ही रहा हूँ आप लोग को। तो चलिए दोस्तों, thanks for watching my video, like comment share and subscribe this channel.